और भक्ति आंदोरन वो डोर थी जिसने सदियों से संगर्षरत भारत को सामुहित चेतना और आत्म विश्वात से भर दिया। साथियों भक्ति का ये विशाय तब तक आगे नहीं बढ़ सकता। जब तक महान काली भक्त स्री राम कृष्ण परमहुजी की चर्चाना हो। वो महान संत जिनके कारण भारत को स्वामी विवेकानन मिले। स्वामी विवेकानन भक्ति, ज्ञान और कर्म तीनों को अपने में समाये हुए थे। उन्होंने भक्ति का दायरा बढ़ाते हुए हर व्यक्ति में दिवेता को देखना शुरू किया। उन्होंने व्यक्ति और संस्थान के निर्मान पर बल देते हुए कर्म को भी अभिवक्ति दी, प्रेर्णा दी। साथियों, भक्ति आंदोलन के सैक्डो वर्सों के कालखन के साथ साथ, देश में कर्म आंदोलन भी चला। सद्यों से भारत के लोग गुलामी और सामराज जवात से लड़ रहे थे। चाहे वो छत्रपती सिवाजी महराज हो, महरना प्रताब हो, जांसी के रानी लक्ष्मिभाई हो, कित्तूर के रानी चिन्नमा हो, या फिर भगवान विर्षा मुंडा का ससस्त संग्राम हो। अन्याय और सोशन के विरुद, सामान्य नागरिकों के तब त्याग और तरपन की कर्म कठोर साधना अपने चरम पर थी। ये भविश्य में हमारे स्वतंत्रता संग्राम की बहुत बड़ी प्रेणा बनी। साथियों, जब भक्ति और कर्म की धाराएं पूर बहार थी। तो उसके साथ साथ ज्यान की सरीता का ये नूतन त्रिमेनी संगम आजादी के आंदोलन की चेतना बन गया था। आजादी की ललक में भाव भक्ति की प्रेणा भरपूर थी। समय की मांग थी कि ज्यान के अधिस्थान पर आजादी की जंग जितने के लिए वैचारिक आंदोलन भी खड़ा किया जाए। और साथ ही उजवल भावी भारत के निर्मान के लिए नई पीडी को तैयार भी किया जाए। और हम में बहुत बड़ी और इसमें बहुत बड़ी भूमी का निभाई। उस समय स्थापित हुई कई प्रतिस्थित सिक्षण समस्थानों ने विश्व विद्यालय ने विश्व भारती यूनिवर्सिटी हो। बनारद हिंदू विश्व विद्यालय हो। अलिगर्ड मिनस्लिम उनिवर्सिटी हो। नेशनल कॉलेज हो जो आजकल लहोर में है। मैसूर उनिवर्सिटी हो। त्रीची नेशनल कॉलेज हो। मात्मा गांधी काशी विद्यापीट हो, गुजराद विद्यापीट हो, विलिंग्डन कॉलेज हो, जामिया मिलिया इसमालिया हो, लखनो उनिवर्सिटी हो, पत्ना उनिवर्सिटी हो, दिल्ली विश्व विद्यालय हो, आंद्र उनिवर्सिटी हो, अन्ना मलाई उनिवर्सि उसी एक कालगंड में देश में स्तापीद हुए इन उनिवर्सिटीज में भारत की एक बिल्कुल नई विद्वत्ता का विकास हुआ इन सिक्षन समस्तावने भारत की आजादी के लिए चल रहे वैचारीक आंदोलन को नई उरजा दी नई दिशा दी नई उचाई दी बक्ती आंदोलन से हम एक जुड हुए ग्यान आंदोलन ने बहुदिक मजबूती दी और कर्मा आंदोलन ने हमें अपने हक के लिए लड़ा का हौसला और साहथ दिया कि सेंक्रों वर्षों के कालखन में चले यह आंदोलन त्याग तपस्या और तरपन की अनूठी मिसाल बन गए थे इन आंदोलनों से प्रभावित होकर हजारों लोग आजादी की लड़ाई के बलिदान देने के लिए उस आजादी में बलिदान देने के लिए एक के बाद एक आगे आते रहे साथियों ज्यान के इस आंदोलन को गुरुदेव द्वारा स्थापित विश्व भारती विश्व विद्याले ने नई उर्जा दी थी गुरुदेव ने जिस तरह भारत की संस्कृति से जोडते हुए अपनी परंपराओं से जोडते हुए विश्व भारती को जो स्वरूब दिया उसने राष्ट्रबात की एक मजबूत पहचान देश के सामने रखी साथ साथ उन्होंने विश्व बंदूत्व पर भी उतना ही जोड़ दिया फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर